सो हेलो गाइज, कैसे हो आप लोग? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो यार आज की इस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं कि आ, मतलब thumbnail कैसे बनाते हैं, आप अपने वीडियो के लिए thumbnail कैसे बना सको। तो यार देखो हमारे चैनल पे मतलब आ, बहुत सारे ऐसे भाई हैं जो हमारे चैनल पे कमेंट करते हैं और मैं उसके चैनल पे विजिट भी करता हूँ, उसके वीडियो भी देखता हूँ। तो भाई अभी नए नए सब्सक्राइबर मतलब नए नए यूट्यूबर को मतलब thumbnail बनावे बनाना भी नहीं आता है सही से, और टैग, डिस्क्रिप्शन, टाइटल ये सब लगाना अभी नहीं आता है। तो भाई सबसे पहले मैं आपको thumbnail बनाना सिखाना चाहता हूँ कि भाई thumbnail कैसे बनाते हैं। अगर आप thumbnail ढंग से अगर बना लोगे तो आपके हंड्रेड परसेंट व्यूज आएगा, क्योंकि यार thumbnail, thumbnail मैटर करता है हमारे वीडियोज़ पे। क्योंकि अगर यूट्यूब हमारे वीडियो को किसी के पास भेजता है, मतलब ऐसा नहीं है कि हमारे यूट्यूब हमारे वीडियो को कहीं नहीं भेजता है, नहीं यार, यूट्यूब हमारे वीडियो को बहुत सारे लोगों के पास भेजता है और वो हमारे वीडियो देखता नहीं है, क्योंकि thumbnail मैटर करता है कि thumbnail कैसा रहता है। अगर thumbnail आपका अच्छा रहेगा तो हमारे वीडियो सब वॉच करेगा, अगर thumbnail ही अच्छा ना रहेगा तो कहाँ से आदमी क्लिक करेगा उस पर, कति बेकार लगेगा तो कहाँ से उस पर आदमी क्लिक करके आपका वीडियो देखेगा। तो thumbnail इस वीडियो में आप लोगों को बनाना सिखाऊंगा। तो चलिए यार वीडियो करते हैं फाइनली स्टार्ट। और सबसे पहले यार देखो, जो मेरा इस चैनल मतलब इस वीडियो पे सिंपली फर्स्ट कमेंट और सेकंड कमेंट करेगा उसका चैनल मैं करूंगा प्रमोट अपने कम्युनिटी टैब में। तो भाई सबका मतलब साथ देना, मतलब चैनल को Subscribe कर लेना। जो चैनल मैं कम्युनिटी टैब में डालूंगा उसे आप लोग Subscribe जरूर करना। आप लोग Subscribe नहीं करते हो यार, ये गलती कर रहे हो, आप लोग Subscribe कर लेना। और हाँ भाई, मेरे चैनल पे आप नए आते हो यार, मेरे भी चैनल को Subscribe कर लो, बहुत सारी चीज़ आपको सीखने को मिलेगा। और भाई वॉइस टेक के लिए कमेंट करो जितने भी भाई, मैं सोच रहा हूँ कि वॉइस टेक के लिए मैं अपना एक अलग से चैनल बना लूँ, तो आपके क्या विचार है? अगर अलग से बनाऊँ तो यार कमेंट करके बता दो, अलग से बना लूँगा। अगर क्या सजेशन देना चाहते हो आप, बनाऊँ अलग से वॉइस टेक वाला, ओनली वॉइस टेक उस पर मिलेगा, तो यार सजेशन दो और प्यारा सा कमेंट करो। मैं सबके वैसे मैं जितने भाई कमेंट करते, मैं बहुत सारे भाई के चैनल पे जाता हूँ और मैं चेक भी करता हूँ कि कैसा वीडियो बनाते हैं भाई लोग मेरे। तो यार कमेंट करो, अगर फर्स्ट कमेंट और सेकंड कमेंट में आपका नाम आया तो आपका चैनल होगा प्रमोट। तो चलिए यार मेरे पास कुछ thumbnail के साइज कैसे है, मैं, मैं thumbnail के बारे में बहुत सारे कुछ इस वीडियो में डिस्प्लेन करने वाला हूँ कि thumbnail कैसे बनाते हैं और कैसे आपका वीडियो पे व्यूज आएगा। तो चलो यार करते हैं फाइनली वीडियो को हम स्टार्ट।
तो गाइज फाइनली आ गया हूँ अपने मोबाइल स्क्रीन पे, और मोबाइल स्क्रीन पे आने के बाद मैं आप लोग को दिखा देता हूँ कि कैसे आप लोग आ, मतलब अच्छे से अच्छे thumbnail बना सकते हो। तो यार आ, मैं आ गया हूँ अपने फ़ोन के स्क्रीन पे, और सबसे पहले आपको पिक्सल लैब एप्लीकेशन होना चाहिए। अगर पिक्सल लैब एप्लीकेशन नहीं होगा तो कहाँ से बनाओगे आप thumbnail, अच्छा सा thumbnail. तो मैं पिक्सल लैब से ही बनाता हूँ और आप लोगों को भी मैं यहाँ पे पिक्सल लैब में ही सिखाने वाला हूँ। तो पिक्सल लैब एप्लीकेशन को करना है ओपन, जस्ट यहाँ पे ओपन करोगे तो मैं यहाँ पे देखिए मैं कुछ अलग से कुछ बना रखा था thumbnail, जिसे मैं अभी डिलीट कर दे रहा हूँ, सारे चीज़ को डिलीट कर रहा हूँ अभी। तो गाइज यहाँ से इसे डिलीट, अब फिर से ओपन करूँगा, टेंशन मत लो यार।
कैंसिल। तो यहाँ पे पिक्सल लैब ओपन करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। इसे हम करते हैं डिलीट। अब प्लस के आइकन पे आपको जस्ट क्लिक करना है, सॉरी पहले थ्री डॉट पे क्लिक करके और अपना यहाँ पे इमेज साइज लिखा हुआ है उस पर टाइप कर देना है। जैसे टाइप करोगे यहाँ पे कस्टम लिखा हुआ है उस पर एक बार टाइप करना है और जैसे नीचे में यहाँ पे यूट्यूब thumbnail, यूट्यूब thumbnail पे क्लिक कर देना और ओके कर देना।
अरे यार ये यार,
तो गाइस यहाँ पे थोड़ा सा आ, कुत्ते का मतलब आवाज़ यार सॉरी। तो यहाँ पे प्लस के आइकन पे जाना है और फॉर्म गैलरी, गैलरी से यहाँ पे मैं आप लोग को दिखा दे रहा हूँ सिंपली। यहाँ पे बैकग्राउंड, बैकग्राउंड ये बैकग्राउंड मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ, डाउनलोड कर लेना। बहुत सारे बैकग्राउंड है तो आप लोग डाउनलोड कर लेना और इसी पे आप लोग thumbnail बनाना, और हो सके तो अलग से ही बनाना, लेकिन एक साइड एक ही thumbnail मत बनाना, मतलब एक ही टाइप का thumbnail मत बनाना, अलग-अलग बनाना। तो सिंपली मैं ये ले रहा हूँ, इसे लेने के बाद राइट पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद बस इतना छोटा बन गया, तो इसे खींच करके थोड़ा कोने में खींच करके बड़ा कर लेना है इसको, साइज को मैं यहाँ पे बड़ा कर ले रहा हूँ। जैसे ही यहाँ पे इतना बड़ा हो जाएगा, अब फिर से जाना है आपको प्लस के आइकन पे और यहाँ पे फोम गैलरी पे, और अब यहाँ पे कोई सा भी लड़की का पीएनजी ले लेना। अगर लड़की का पीएनजी आपके पास नहीं है तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं, उसे भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, जाके डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं गर्ल पीएनजी वाला ले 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 रहा हूँ। यहाँ पे पीएनजी, यहाँ पे गर्ल पीएनजी मेरे पास बहुत सारे पड़ा हुआ है, मैंने डाउनलोड किया था क्योंकि मेरे मैंने भी दो मतलब दो चैनल अपने गाना वाला बर्बाद कर चुका हूँ, तो मैं पीएनजी थोड़ा बहुत रखा हूँ। तो गाइस यहाँ पे देखिए कुछ इस प्रकार से, तो मैं इसे ले रहा हूँ। इस लड़की को लेने के बाद राइट पे क्लिक कर देना, बस पीएनजी है ये लोग देखिए, ये पीएनजी में कन्वर्ट है। तो इसे यहाँ पे मैं सिंपली लगा रहा हूँ।
लड़की लगा देने के बाद जस्ट आपको क्या करना है,
जैसे मैं लगा दिया इसे, यहाँ पे प्लस के आइकन पे जाना और टेक्स्ट पे क्लिक करके यहाँ पे टेक्स्ट लिखना, मतलब अपने गाना का नाम लिखना है, जो भी आप गाना डाल रहे हो। तो यहाँ पे मैं कुछ लिख रहा हूँ गाना टाइटल थोड़ा, तो यहाँ पे मैं कुछ दिल पागल हो गया ये लिख दिया। आप हिंदी में भी लिख सकते हो, कोई नहीं, मैं इंग्लिश में यहाँ पे लिख दिया। और लिखने के बाद यहाँ पे ए बी फ्रंट में जाना है और यहाँ पे आप लोग को फ्रंट को ऐसा चूज कर लेना है अच्छा सा, यहाँ से <clears throat> आपको जो भी मिले पसंद मतलब आए चूज कर लेना। मैं यहाँ पे कोई चूज कर ले रहा हूँ। तो चूज करने के बाद यहाँ पे इसको क्या करना है, साइज को यहाँ पे जस्ट यहाँ पे साइज लिखा हुआ है टी टी साइज, साइज को थोड़ा बड़ा करना है, इतना बड़ा करना है।
और यहाँ पे लगा देना है और राइट पे क्लिक करना है। राइट पे क्लिक करने के बाद जस्ट इधर इधर आना है आपको और स्ट्रोक स्ट्रोक आपको ले लेना है। स्ट्रोक आप आप कैसा लो मुझे कोई पता ना, मैं वाइट ले रहा हूँ पहले और थोड़ा सा बढ़ा दे रहा हूँ, चार से छः कर दे रहा हूँ। अब क्या करना है, अब क्या करना है, सिंपली इधर बैक आना और यहाँ पे कलर कलर ले लेना है कोई सा भी, कोई सा भी कलर। जैसे मैं रेड ही लिया और रेड पे क्लिक कर दिया। रेड पे क्लिक करते, करने के बाद यहाँ पे थ्री डी, आपको थ्री डी ले लेना है और रेड पे क्लिक कर देना। और यहाँ पे जैसे हो गया आप इन इनर शैडो, इनर शैडो पे क्लिक करना और इनेबल कर देना इसको। जैसे इनेबल करोगे यहाँ पे कलर चूज करने को बोलेगा तो कोई सा भी कलर यहाँ पे आप चूज कर सकते हो। मैं यहाँ पे कलर चूज कर लिया और जस्ट यहाँ पे ब्लर कर दिया और इसे आगे पीछे कर रहा हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे इसको आगे पीछे ऊपर नीचे करके यहाँ पे कलर सेट कर लेना। इतना कुछ करने के बाद यहाँ पे प्लस के आइकन पे टेक्स्ट पे जाने के बाद और यहाँ पे आपको कुछ ज़्यादा नहीं लिखना है, ज़्यादा मतलब अपने गाने का टाइटल ज़्यादा नहीं लिखना, थोड़ा सा ही लिखना है। और यहाँ पे आप लिख देना डीजे रिमिक्स। आप डीजे रिमिक्स बनाते हो तो डीजे रिमिक्स लिख देना। बस यहाँ पे मैं डीजे लिख रहा हूँ और यहाँ पे ये भी फ्रंट पे जा रहा हूँ, इसे डीजे का ये ले रहा हूँ सिंबल और ओके कर रहा हूँ। और इसे सिंपली फिर से टीटी साइज पे करके बड़ा कर दे रहा हूँ। तो ये देखिए बड़ा हो गया है। अब यहाँ पे अब क्या करना है, इसको भी कलर लेना है पहले, कोई सा भी जस्ट कलर आप चूज कर सकते हो। तो मैं ये कलर चूज कर लिया, राइट क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे इधर आना है तो स्टॉक, स्टॉक भी इसे ले लेना है वाइट ही और इसे थोड़ा बढ़ा बढ़ा देना है। बहुत हो गया, छः ही सात पे ही रहने देना है। तो इतना बढ़ाने के बाद राइट पे क्लिक करना और यहाँ पे थ्री डी तो ज़रूर लेना है। थ्री डी लेने पे इसको बड़ा कर देना और इसे थ्री डी को देखो घुमा भी सकते हो आप, यहाँ से नीचे से देखो, यहाँ से जस्ट घुमा भी सकते हो, ऐसे ऐसे देखो, बहुत चीज़ कर सकते हो आप पिक्सल लैब में यार। तो राइट पे क्लिक कर देना। अब, अब यहाँ पे रिमिक्स विमिक्स कुछ भी कर सकते हो। यहाँ पे आप गाने का नाम, अपना नंबर जैसे भी करते हो वैसे भी आप डाल देना। बस आपको कुछ ज़्यादा नहीं लिखना है टाइटल, मतलब thumbnail पे, thumbnail पे ज़्यादा लिखोगे तो गड़बड़ हो जाएगा। और यार एक चीज़ मैं बताना भूल गया, यहाँ पे लड़की पे एक बार टैप करना और यहाँ पे बीच वाले आइकन पे क्लिक करके और यहाँ पे जस्ट स्ट्रोक ले लेना इसका भी थोड़ा सा, क्योंकि ये कुछ दिख नहीं रहा लड़की। ये देखिए वाइट वाला स्ट्रोक आ गया, रेड नहीं लेंगे, वाइट ही रहने देंगे। तो कुछ अच्छा यहाँ पे देखने में लग रहा है लड़की भी। और यहाँ पे कुछ और भी आप लिख सकते हो, मैं दिल पागल हो गया वैसे कुछ लिख दिया, तो आप अपना गाना का टाइटल लिखना। और देखो कितना मस्त thumbnail बन रहा है। सबसे पहले देखो मस्त thumbnail बन रहा है यहाँ पे। तो अगर मस्त नहीं लग रहा है तो सिंपली आप क्या करना है मैं बता रहा हूँ। सबसे नीचे वाले जो लिए हो उस पर एक बार टैप करना, मतलब thumbnail जो लिए हो आप रंग, उस पर एक बार टैप कर देना है नीचे, सॉरी टैप करने के बाद अब इधर बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पे जस्ट कलर फिल्टर्स दिखेगा, उस पर टाइप करके और इसे कलर मतलब सेचुरेशन थोड़ा बढ़ा देना है, नीचे ब्राइटनेस भी और यहाँ से भी कॉन्ट्रास्ट भी, ये सब आपको करके अपना देख लेना, एडजस्टमेंट कर लेना जैसे भी हो। देखो जैसे भी हो आप अपना एडजस्टमेंट कर लेना कलर में। तो देख सकते हो कुछ इस प्रकार से आप लोग बना सकते हो मस्त।
तो बस यार आज की वीडियो बस यहीं तक। उम्मीद करता हूँ यार बहुत अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो यार लाइक करना मत भूलना, और चैनल पर नया आ रहे तो यार चैनल को Subscribe कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लेना। चलिए यार मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वाली वीडियोज में।